प्रिय विद्यार्थियों, कामायनी के चिंता सर्ग की व्याख्याओं का जो सिलसिला, जो क्रम चल रहा है, उसी कड़ी में ये ये तृतीय व्याख्यान है। द्वितीय व्याख्यान के अंत में मैंने बताया था कि इससे आगे मनु जो है, जो प्रलय हुई थी उसका वर्णन करेंगे। तो कवि ने कामायनी के चिंता सर्ग में प्रसाद जी ने जो वर्णन किया है वो इस प्रकार है। कवि की पंक्ति है, आहाकार हुआ क्रंदन में, कठिन कुलिस होते थे चूर, हुए दिगंत बधिर, भीषण रव बार बार होता था क्रूर क्रूर। अर्थात जब प्रलय हुई तो चारों तरफ अतिवृष्टि हुई, लोग मरने लगे, डूबने लगे, चारों तरफ हाहाकार हुआ और उस हाहाकार के सामने उस प्रकृति के कठोर वज्र थे वो भी चूर होने लगे, नष्ट होने लगे। और हुए दिगंत बधिर, जो दिशाएं थी, इतनी भयंकर आवाज हो रही थी कि दिशाएं बैरी होने लगी और जो भीषण रव था, जो भीषण आवाज थी प्रलय की, आंधी की, तूफान की, बिजली की, वो ज्यादा क्रूर होती चली जा रही थी, होती चली जा रही थी। फिर आगे कवि कहते हैं, दिग्दाओं से धूम उठे या जलधर उठे क्षितिज चटके, सगन गगन में भीम प्रकंपन झंझा के चलते झटके। प्रसाद जी कहते हैं कि दिग्दाहों से धूम उठे, मानो दिशाओं के जलने से, मानो दिशाएं जल उठी हो। संधि अलंकार का प्रयोग करते हुए कहते हैं कि जो बादल उठे वो ऐसा लग रहा था कि यह दिशाओं के जलने से कोई धुआं उठी हो या क्षितिज तट से बादल उठे हो। संधि अलंकार का प्रयोग। और बादल जो उठे उनका, उनकी गति इतनी तीव्र थी, इतनी तीव्र थी कि हवा की गति इतनी तीव्र थी, आंधी की झंझा, आंधी, तेज आंधी की गति इतनी तीव्र थी कि सघन गगन में भीम प्रकंपन, कि सारे आकाश में भयंकर कंपन था, कांप रहा था और झंझा के चलते झटके और आंधी जो है इस पृथ्वी के पर झटके दे रही थी, उस देव जाति को हिला रही थी। अंधकार में मलिन मित्र की धुंधली आभा लीन हुई, वर्ण व्यस्त थे घनी कालीमा, स्तर स्तर जमती पीन हुई। उस प्रलय का वर्णन करते हुए कवि कहते हैं कि इस तरह जब अतिवृष्टि हुई तो दिन में ही अंधकार जैसी स्थिति पैदा होगी। जो सूर्य था वो धुंधला होने लगा, उसकी जो आभा थी, उसकी जो चमक थी वो धीरे धीरे लीन हुई और उधर वरुण व्यस्त थे। पानी के देवता वरुण जो थे वो पानी बरसाने में व्यस्त कर जमती पीन हुई और जो कालीमा थी, जो अंधेरा था, वो धीरे धीरे और ज़्यादा पीन हुई का मतलब है और ज़्यादा गहरी हुई, गहरा होता जा रहा था। प्रलय के उन विकराल दृश्यों का वर्णन करते हुए कवि आगे कहते हैं कि पंचभूत का भैरव मिश्रण, सब का भैरव मिश्रण, संपाओं के सकल निपात, उल्का लेकर अमर शक्तियाँ खोज रही ज्यों खोया प्रात। कि पंचभूत, जिसको तुलसीदास जी ने क्षितिजल पावक गगन समीरा कहा है कि पृथ्वी, आकाश, पानी, अग्नि, ये जो पाँच तत्व होते हैं, ये जब पहले तो संतुलित थे, लेकिन जब प्रलय हुई तो भैरव मिश्रण हो गया, इनका भयंकर मिश्रण हो गया। अर्थात ये पानी डुबोने लगा, अग्नि जलाने लगी, आकाश से उल्काओं की बरसात होने लगी, अर्थात वो सृष्टि को खत्म करने के उन्होंने भैरव रूप धारण कर लिया और संपाओं के सकल निपात और बिजलियाँ गिरने लगी। ऐसा लग रहा था, बिजलियाँ गिरने लगी, ऐसा लग रहा था बिजली चमकती तो उल्का लेकर अमर शक्तियाँ खोज रही जो खोया प्रात, कि जो देव शक्तियाँ थी वो उल्का के सहारे, उस उल्का प्रकाश के सहारे उस खोए हुए प्रातः काल को, अपने सुख को उस क्षणिक उजाले में मानो खोज रही हो। फिर आगे भी कभी उत्प्रेक्षा अलंकार का सहारा लेते हुए उस प्रलय के दृश्य का वर्णन करते हुए कहते हैं, बार बार उस भीषण रव से कपती धरती देख विशेष, मानो नील व्योम उतरा हो आलिंगन के हेतु अशेष। कि उस भीषण रव से, उस प्रलय में होने वाली भयंकर आवाज़ से धरती को कांपता हुआ देख करके मानो जो नील व्योम था, मानो जो नीला आकाश था, वो बादल जो नीचे आ रहे थे, ऐसा लग रहा था मानो स्वयं नील आकाश ही नीचे आया हो और वो धरती का, कांपती हुई धरती का रूपक अलंकार भी है कि वो कांपती हुई धरती का मान के लिए नीचे आया हो। इस तरह से बहुत बड़ी मात्रा में बादल धरती से लिपट रहे थे। फिर आगे कहते हैं, उदर गरजती सिंधु लहरियाँ कुटिल काल के जालों सी, चली आरी फेन उगलती फन फैलाए ब्यालों सी। उपमा अलंकार का प्रयोग करते हुए कवि प्रसाद कहते हैं, प्रसाद कहते हैं, इधर तो इस तरह की बरसात हो रही थी, उधर समुद्र की जो लहरें थी वो कुटिल काल के जाल की तरह गरज रही थी भयंकर, चली आ रही फेन उगलती और वो झाग उगलती हुई, अत्यधिक पानी से लहर से झाग आ जाते हैं तो झाग उगलती हुई फैलाए हुए सांप हों, सर्प हों, व्याल हों, उपमा अलंकार ब्यालों सी ब्याल की तरह उस समुद्र की लहर जो थी वो झाग उगलती हुई चली आ रही थी। दस्ती धरा धधकती ज्वाला, ज्वालामुखियों के निश्वास और संकुचित क्रमशः उसके अवयव का, उसके अवयव का होता था ह्रास। कि पृथ्वी जो है धस रही थी, यानी कहीं पृथ्वी पर दरार आ रही थी, कहीं पृथ्वी से ज्वालामुखी धधक रहे थे और मानो ज्वालामुखियों के माध्यम से पृथ्वी अपना निश्वास छोड़ रही थी। और इस प्रकार संकुचित क्रमशः तरह मानो उसके पृथ्वी के अवयवों का, उसके अंगों का ह्रास हो रहा था, पतन हो रहा था इस खंड प्रलय में। फिर कभी आगे कहते हैं, सबल तरंगाघातों से उस क्रुद्ध सिंधु के विचलित सी व्यस्त महाकच्छप सी धरणी ऊब चूब थी विकलित सी विकलित सी। पृथ्वी का वर्णन है कि किस तरह से उस प्रलयकालीन स्थिति में पृथ्वी की क्या स्थिति हो रही थी। इसका उपमा अलंकार का प्रयोग करते हुए कवि कहते हैं कि सबल तरंगातों से उस मजबूत भयंकर जो समुद्र की जो आघात से, उनकी चोट से, समुद्र की तरंगों के आघात से पृथ्वी विचलित सी हो रही थी, पृथ्वी व्याकुल सी हो रही थी, महाकच्छप सी धरणी, एक महान कच्छप की तरह पृथ्वी जो थी वो ऊब चूब, एक शब्द का प्रयोग किया है प्रसाद जी ने, ऊब चूब। ऊब चूब का मतलब होता है डामाडोल, कि पृथ्वी डामाडोल कभी इधर कभी इधर इस तरह से, पृथ्वी डामाडोल कभी इधर कभी इधर इस तरह से विकलित सी व्याकुल सी हो रही थी। बढ़ने लगा बिलास बेगसा वह अति भैरव जल संगात, तरल तिमिर से प्रलय पवन का होता आलिंगन प्रतिघात। फिर कभी आगे कहते हैं कि बढ़ने लगा बिलास बेगसा, कि जो भयंकर जो जल संगात था, जल का समूह था उस प्रलय का, वो उसी तरह बढ़ने लगा जैसे बिलास का वेग बढ़ता है। एक बार बिलास में, बिलासता में आदमी जब पड़ जाता है तो उसकी तरफ बड़ी तीव्र गति से बढ़ता है, उससे इसकी तुलना की है और उपमा अलंकार है। तरल तिमिर से प्रलय पवन का होता आलिंगन प्रतिघात। और, और जो घना अंधकार था एक तरफ और एक तरफ प्रलयकालीन जो हवा थी, वो दोनों मिल रहे थे, दोनों आलिंगन कर रहे थे और प्रलयकालीन हवा और घना अंधकार मिलकर के और भयंकर डरावना दृश्य उपस्थित कर रहे थे। फिर कभी कहते हैं, बेला क्षण क्षण निकट आ रही छिन लीन हुआ, उदधि डुबोकर अखिल धरा को बस मर्यादा हीन हुआ। बेला का अर्थ है समुद्र तट। किस तरह समुद्र तट धीरे धीरे निकट आ रहा था, हिमालय की तरफ आ रहा था, अर्थात पानी बढ़ता जा रहा था। तो पहले तो क्षितिज क्षितिज कहते हैं जहाँ पृथ्वी और आकाश मिलते हुए दिखाई देते हैं, इस तरह की कल्पना को साहित्य में क्षितिज कहते हैं कि क्षितिज पहले तो क्षीण हुआ, कम दिखाई दिया, फिर बिल्कुल लीन हुआ, फिर उसका दिखाई देना ही बंद हो गया। और कभी कहते हैं कि समुद्र ने संपूर्ण पृथ्वी को डुबोकर, उदधि डुबोकर अखिल धरा को बस मर्यादाहीन हुआ। समुद्र मानो जो है वो मर्यादा वो मर्यादा से रहित हो गया, क्योंकि भारतीय परंपरा में, सनातन परंपरा में कहा जाता है कि समुद्र कभी भी अपनी सीमाएँ नहीं लांघता है, लेकिन उस दिन समुद्र ने अपनी सीमाएँ लांघी, इसलिए कवि ने उसका इस रूप में वर्णन किया कि आज समुद्र जो है वो मर्यादाहीन हो गया था। फिर आगे कवि कहते हैं, कर का क्रंदन का पंचभूत का वह तांडव में नृत्य हो रहा था कब का। फिर कवि कहते हैं कर का क्रंदन ओले, कि ओले क्रंदन करते हुए, आवाज करते हुए बहुत विशाल मात्रा में ओले गिर रहे थे और उसके नीचे सारी प्रकृति जो थी वो कुचली जा रही थी। पंचभूतों का क्षितिजल पावक गगनों का क्षितिजल पावक गगन समीरा, पृथ्वी आकाश जल अग्नि, इनका जो तांडव में नृत्य था, जैसे जब प्रलय होती है तो ऐसा कल्पना है सनातन परंपरा में कि भगवान शिव जो है वो तांडव नृत्य करते हैं, तो यहाँ प्रकृति के जो पांचों तत्व थे वो तांडव नृत्य कर रहे थे और वो बहुत काफी लंबे समय से चल लंबे समय से चल रहा था। फिर कभी यहाँ करके इसको वर्णन को जो है एक अलग मोड़ देता है। ऊपर कवि ने जो ग्यारह छंदों में, ग्यारह छंद हैं, इन ग्यारह छंदों में उस प्रलय का जो वर्णन करने के बाद एक तरीके से कह सकते हैं कि फ्लैशबैक सिस्टम में कि जिस कथा का सूत्र जो है वो यहां से शुरू होता है कि मनु जो है एक नौका में बैठे हुए हैं और वो नौका उस समय टकराती है, कभी उधर टकराती है। ऐसा लगता है मनु को कि मैं बचूंगा नहीं और देव जाति का जो ये अंतिम अंश है वो भी नष्ट हो जाएगा। लेकिन एक मछली उसके एक धक्का मारती है और उस मछली के धक्के से एक बार तो मनु को लगा, धक्के से एक बार तो मनु को लगा कि मेरी नौका जो है वो क्षतिग्रस्त हो गई है, वो टूट जाएगी, मैं इस प्रलय जल्दी में डूब जाऊंगा। लेकिन वो झपट्टा ही उसके लिए, मछली का वो झपट्टा ही उसके लिए जीवन हुआ। उसने उस मछली के धक्के से मनु की जो नौका थी वो हिमालय के तट पर आ लगी। यहाँ आकर के कवि जो है वो इस कथा को जोड़ता है। जैसे इसका पहला छंद था कि हिमगिर के उत्तंग शिखर पर बैठ शिला की शीतल छा, एक पुरुष भीगे नयनों से देख रहा था प्रलय प्रवाह। तो वो पुरुष हिमालय पर मनु जो बैठे हुए हैं, जिसको पहला छंद में कवि ने वर्णन किया था, वो किया था, वो उस हिमालय पर किस तरह से पहुंचे, इसका वर्णन जो है वो आगे की पंक्तियों में होगा, जो अब हम अगले व्याख्यान में उसको बताएंगे। धन्यवाद।